गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम कक्षा दूसरी विषय गणित अध्याय तेरह आंकड़ों की समझ के प्रति अपनी समझ बनाएँगे, जिसमें हम सीखेंगे कि कैसे हम आंकड़ों की मदद से कोई भी निष्कर्ष निकाल पाते हैं। जैसे कि अगर एक दिन में बहुत सारे बच्चे, सभी बच्चे पानी पीते हैं तो उनमें सबसे ज़्यादा पानी कौन पीता है, हम ये भी बता सकते हैं। और जैसे आप ये भी बता सकते हो कि यदि आपके घर में, सभी बच्चों के घर में बहुत सारी गाड़ियाँ होती हैं तो दो पहिए गाड़ी किनके घर में ज़्यादा है, किनके घर में कम है, तो इस प्रकार से आप निष्कर्ष निकाल सकते हो। आप पिछली कक्षा में भी आंकड़ों के विषय में पढ़ चुके हैं, तो चलिए कुछ उन्हीं बातों को दोहराते हुए आज की क्लास हम शुरू करते हैं। आपको चित्र में दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे बच्चे, देखिए ये सभी बच्चे कहाँ जा रहे हैं आप लोगों को पता है? ये सभी बच्चे आज उनकी मैडम ने उन्हें मोहल्ला क्लास में बुलाया है, तो वे सभी जा रहे हैं और ये सभी बहुत खुश दिखाई दे रहे हैं क्योंकि आज इनकी मैडम ने इन्हें एक काम दिया था जिसे वे करके बहुत खुश नजर आ रहे हैं। वो काम क्या था पता है? वो काम था एक दिन में हम कितना गिलास पानी पीते हैं। तो बच्चों, मोहल्ला क्लास में कौन-कौन से बच्चे आए हैं जरा देखें तो सही। रवि, सूरज, सुरेश, प्रतीक, प्रिया, कमल, राहुल, कुसुम, कविता और गीता। तो यहाँ पर कुल कितने बच्चे हैं? दस बच्चे हैं। और ये कहाँ जा रहे हैं? मोहल्ला क्लास, क्योंकि उनके टीचर ने उन्हें बुलाया है। और ये सभी बहुत खुश हैं। क्यों खुश हैं? क्योंकि सभी ने आज एक बहुत प्यारी सी जानकारी, बहुत अच्छी सी जानकारी ली है। कौन सी जानकारी? कि हम एक दिन में कितना गिलास पानी पीते हैं। तो चलो देखते हैं कि सभी बच्चे कितना कितना गिलास पानी पीते हैं एक दिन में। रवि बता रहा है मैं तीन गिलास पानी पीता हूँ। सूरज बता रहा है मैं दो गिलास पानी पीता हूँ। सुरेश बता रहा है मैडम मैं तो चार गिलास पानी पीता हूँ। प्रतीक बता रहा है मैं तीन गिलास पानी पीता हूँ। प्रिया बता रही है मैं दो गिलास पानी पीती हूँ। कमल भी बता रहा है मैं तो मैडम तीन गिलास पानी पीता हूँ। कविता ने बताया मैम मैं तो पाँच गिलास पानी पीती हूँ।
राहुल ने कहा, मैम, मैं चार ग्लास पानी पीता हूँ। फिर कुसुम ने बताया, मैम, मैं सिर्फ़ दो ही गिलास पानी पीती हूँ। और गीता ने बताया, मैम, मैं भी दो गिलास पानी पीती हूँ। तो मैम ने सभी को सुना और देखा, अरे यहाँ तो सभी बच्चे अलग अलग तरीके से पानी पीते हैं। कोई एक गिलास, कोई दो गिलास, कोई तीन गिलास, कोई चार, कोई पाँच। तो मैम ने देखो अब इस आंकड़े को कैसे तैयार किया। मैम ने एक क्या बनाया है यहाँ पर देखो, टेबल बनाया है। आपको भी ऐसे ही टेबल बनाना है। चलिए आप भी बनाइए साथ साथ। अब एक गिलास पानी पीने वाले तो यहाँ पर कोई बच्चे नहीं हैं, तो क्या इन बच्चों में से कोई बच्चे ऐसे हैं जो रोज़ दो गिलास पानी पीते हैं? जरा ढूंढ करके बताओ क्या है उनका नाम। प्रिया, कुसुम, गीता और सूरज, है ना। वैसे ही रोज तीन गिलास पानी पीने वाले बच्चे, जरा ढूंढ करके बताओ इनमें से। रवि, प्रतीक, कमल, ये तीनों बच्चे तीन गिलास पानी पीते हैं। वैसे ही जो बच्चे चार गिलास पानी पीते हैं रोज, उनका नाम बताओ इनमें से। सुरेश और राहुल। और पांच गिलास पानी पीने वाले बच्चों का नाम बताओ जरा। केवल कविता। तो आपने देखा बच्चों, पहले हमने क्या किया, ग्लास का समूह बनाया कि कौन से बच्चे कितना ग्लास पानी पी सकते हैं, है ना, और पीते हैं। उसके बाद हमने क्या किया, इसमें उन ग्लास के समूह के सामने हमने उन बच्चों का नाम लिखा। अब जब नाम लिखा चुका है इसमें, इस टेबल में, इस तालिका में, तो उन बच्चों को गिनिए ज़रा कि एक ग्लास के सामने कितने बच्चे हैं। शून्य, क्योंकि कोई भी बच्चा इनमें से एक गिलास पानी नहीं पीता, इसलिए उसके सामने हमने क्या लिखा, शून्य। उसके बाद दो गिलास पानी पीने वाले बच्चों की संख्या कितनी दिखाई दे रही है इसमें, जरा देख करके बताओ। चार। वैसे ही तीन गिलास पानी पीने वाले बच्चों की संख्या कितनी दिखाई दे रही है, एक, दो, तीन। कितने हैं? तीन। वैसे ही चार गिलास पानी पीने वाले बच्चों की संख्या कितनी है, एक, दो। नाम की गिनती करो और वहां पर क्या लिखो, दो। और वैसे ही पांच गिलास पानी पीने वाले बच्चों की संख्या कितनी है, एक। केवल एक ही नाम दिखाई दे रहा है, इसलिए हमने क्या लिखा यहाँ पर, एक, है ना। क्या आप उस बच्चे का नाम बता सकते हो जो दिन में सबसे ज़्यादा पानी पीती है या पीता हो? बिल्कुल, उसका नाम है कविता। कविता सबसे ज़्यादा पानी पीती है प्रतिदिन। आप भी सबसे ज़्यादा पानी पिया करो, खूब ज़्यादा पानी पिया करो। अब क्या आप बता सकते हो कि यहाँ पे बहुत सारे बच्चे थे, तो ये कविता जो बच्ची है वो गीता नाम की बच्ची से कितना अधिक गिलास पानी पीती है? कविता ने कितना गिलास पानी पिया? चलो गिनो तो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लेकिन गीता ने एक, दो। गीता ने कितना पिया? दो ही गिलास पानी। तो इस हिसाब से कविता गीता से तीन गिलास अधिक पानी पीती है। हमने क्या किया? बड़ी संख्या में छोटी संख्या को घटा दिया। पाँच में दो घटाने पर तीन मिलेगा। तो यहाँ से हमें पता चला कि कविता जो है गीता से तीन गिलास अधिक पानी पीती है। तो आप तालिका देख करके बच्चों आप आराम से किसी भी प्रकार के प्रश्न को हल कर सकते हो। वैसे ही मैम ने सभी बच्चों को ये पूछा कि चलो बताओ अब कौन सा रंग किसको सबसे अधिक पसंद है। तो इन बच्चों ने बताया, जैसे कि सबसे पहले रवि ने बताया कि मुझे मैम लाल रंग पसंद है। सूरज ने बताया मैम मुझे हरा रंग पसंद है। सुरेश ने बताया कि मुझे तो गुलाबी रंग पसंद है। प्रतीक ने बताया मैम मुझे पीला रंग सबसे अच्छा लगता है, आम का रंग भी पीला होता है, तो पीले पीले आम मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मुझे पीला रंग बहुत अच्छा लगता है। प्रिया ने भी कहा मैम मुझे भी पीला रंग पसंद है, मुझे पीली रंग की फ्रॉक सबसे अच्छी लगती है। फिर कमल ने बताया मैम मुझे नीला रंग पसंद है। राहुल ने बताया मुझे भी नीला रंग पसंद है। फिर कुसुम ने बताया मुझे हरा रंग पसंद है। कविता ने बताया मुझे लाल रंग पसंद है। और गीता ने भी बताया मैम मुझे भी लाल रंग पसंद है, लाल लाल फूल, लाल लाल ड्रेस मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस प्रकार से सभी बच्चों ने अपने मनपसंद रंग बताए और मैम ने क्या किया, उसे टेबल पे तालिका में देखो अब किस प्रकार से हमको तालिका बनाना है, अब इस इसे ध्यान में रखना है। कौन कौन से रंग बच्चों ने कौन कौन से रंग यहाँ पर बताए, उन रंगों को आप तालिका में एक के नीचे एक के नीचे एक लिखिए। तो सबसे पहले लाल रंग, पीला रंग, हरा रंग, फिर नीला रंग और गुलाबी रंग, ये रंग बच्चों ने बताए। अब लाल रंग को पसंद करने वाले बच्चों के नाम उसके सामने लिखिए। जैसे कि लाल रंग किसे किसे किन किन बच्चों को पसंद है? रवि, कविता, गीता। वैसे ही पीले रंग को पसंद करने वाले बच्चों का नाम उसके सामने प्रतीक, प्रिया। हरा रंग को पसंद करने वाले बच्चों का नाम बताइए, मेरे साथ दोहराइए, कुसुम, सूरज।
नीला रंग को पसंद करने वाले बच्चों का नाम बताइए। राहुल, कमल। और गुलाबी रंग जिसे पसंद है उस बच्चे का नाम बताइए, उसका नाम है सुरेश, है ना? तो बच्चों, आप क्या यहाँ पर गिनती कर सकते हो कि लाल रंग कितने बच्चों को पसंद है? तो उन नाम को आप गिनती करके बता सकते हो कि लाल रंग को पसंद करने वाले बच्चों की संख्या कितनी है? बिल्कुल, एक, दो, तीन। कुल तीन बच्चों को लाल रंग पसंद है। वैसे ही पीला रंग किन किन बच्चों को पसंद है ये तो हमें पता है, लेकिन क्या हम उन बच्चों की संख्या बता सकते हैं? एक, दो। तो पीला रंग दो बच्चों को पसंद है। हरा रंग एक, दो। हरा रंग भी दो बच्चों को पसंद है। नीला रंग एक, दो। नीला रंग भी दो बच्चों को पसंद है। सबसे आखिरी में कौन सा रंग दिखाई दे रहा है? गुलाबी। तो गुलाबी कितने बच्चों को पसंद है जरा देखो तो, केवल एक। गुलाबी का रंग केवल एक ही बच्चे को पसंद है। तो इस प्रकार से बच्चों, आप भी अपने दोस्तों के साथ खेल-खेल में इस गतिविधि को कर सकते हो और अपने जो भी आंकड़े हैं, जो भी चीज़ें हैं, है ना, उनके बारे में आप तालिका बना करके उसे प्रदर्शित कर सकते हो, है ना। तो खेल-खेल में आप भी इसे ज़रूर कोशिश करिए अपने दोस्तों के साथ में और अपनी जानकारी को एक तालिका बनाकर इकट्ठा करिए। तभी कुसुम बहुत ज़्यादा खुश हुई। मैम ने उसकी खुशी का राज पूछा कि कुसुम, तुम आज इतनी खुश क्यों हो? तभी कुसुम ने कहा कि मैम, मेरा तो जन्मदिन है, मैं अपने सारे दोस्तों को कुछ न कुछ देना चाहती हूँ और मैं ये बहुत सारी चीज़ें लेकर आई हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है मैम, मैं कहाँ से शुरू करूँ। तभी मैम ने उसे बताया कि चलो तुम कौन-कौन सी चीज़ें लेकर के आई हो ज़रा बताओ तो। तभी कुसुम ने बताया कि मैम, मैं ये छोटा सा खिलौना कार लेकर आई हूँ, रबर लेकर के आई हूँ, पेंसिल लेकर आई हूँ, गेंद, छोटी सी डॉल और एक खिलौने वाला टेडी। मैम ने कहा कि तुम जो भी चीज़ों को लाई हो, जिन भी चीज़ों को लाई हो, उन सभी चीज़ों को पहले समूह बनाकर अलग कर लो। तो कुसुम ने वैसा ही किया, उसने पेंसिल को अलग कर लिया, उसने सभी जितने भी उसके पास कार थे उसे अलग कर लिया, उसने सभी गेंदों को अलग कर लिया, खिलौने वाला जितना उसके पास टेडी था उसने उसे भी अलग कर लिया, सभी रबर को अलग कर लिया।
और जो गुड़िया है उसके पास खिलौने वाली, उसे भी अलग कर लिया। इस प्रकार से सभी वस्तुओं का उसने क्या बना लिया? समूह बना लिया। तो बच्चों, अब कुसुम ने तो अपना काम कर दिया, लेकिन आगे का काम क्या हम कर सकते हैं? चलो तो गिन करके बताओ कि कुसुम कितना पेंसिल लेकर के आई है, कितना कार लेकर के आई है। क्या आप यहाँ देख करके बता सकते हो कौन सी चीज़ें कितनी है? चलो तो बताओ गिन करके पेंसिल कितनी है? एक, दो, तीन, चार। पेंसिल की संख्या चार है। खिलौने वाली कार की संख्या जरा बताओ तो गिन करके। एक, दो, तीन। खिलौने वाली कार की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन। वैसे ही गेंद कितनी है जरा गिन करके बताओ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो गेंद कितनी है यहाँ पर? छः। अब क्या दिखाई दे रहा है आप लोगों को? खिलौने वाला टेडी, है ना? जरा गिन करके बताओ उसे भी। एक, दो। उसकी संख्या कितनी है? दो। रबर की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच। कितनी है? पाँच। पाँच रबर हैं। और गुड़िया जो सभी को पसंद होती है, जरा उसे गिन करके बताओ। एक, दो, तीन, चार। तो इस प्रकार से सभी चीज़ों की गिनती हमने कर ली। तो क्या आप बता सकते हो कि कुसुम ने कौन सी चीज़ की खरीदारी सबसे ज़्यादा की है? बिल्कुल, गेंद। यहाँ पर गेंद की संख्या सबसे ज़्यादा है। क्यों? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः यहाँ पर गेंद की संख्या है जो सबसे बड़ा अंक है, इसलिए गेंद की संख्या सबसे ज़्यादा है। तो इस प्रकार कुसुम ने सभी अपने जो भी चीज़ों को वो अपने दोस्तों के साथ देना चाहती थी, साझा करना चाहती थी, उस, उसने तालिका बनाकर, समूह बनाकर सभी की गिनती कर ली और उसे एक तालिका में इस प्रकार से लिख लिया, जिसे हम क्या कहते हैं? डाटा कहते हैं या आंकड़ा कहते हैं। उसके बाद कुसुम ने अपना बर्थडे मनाया और जिसे जिन बच्चों को जो भी चीज़ें पसंद थी सभी के पसंद से उन वस्तुओं को उसने दे दिया। चलो बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको कौन दिखाई दे रहा है? राहुल। आपने देखा है ना शुरू में, इसका नाम क्या था? राहुल। राहुल के दोस्तों के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। मोहल्ला क्लास में तो अचानक से चर्चा हुई कि कौन कौन से किसके यहाँ मोहल्ला क्लास के अलावा भी और भी कोई कहीं पर किसी के दोस्त होंगे। तो राहुल ने बताया कि हाँ मैम, मेरे ना गांव में ना मेरे सबसे पक्के दोस्त हैं, उनका नाम मैं बताऊं? तो उसने नाम बताया। क्या क्या नाम बताया? सूरज, कमलनाथ, रवि, बुलबुल। तो इस प्रकार से राहुल ने अपने दोस्तों के नाम बताए। अब मैडम ने उसे काम दे दिया। अब वो काम क्या था? चलो तो राहुल, अपने दोस्तों के नाम में कितने अक्षर आते हैं, जरा उन अक्षरों को गिन करके बताओ। तब राहुल ने क्या किया? राहुल ने पहले अपने सारे दोस्तों के नाम ब्लैक बोर्ड पर तालिका बनाकर लिखा। उसके बाद उसने एक एक दोस्त जो नाम है उसके एक एक अक्षर की उसने गिनती की कि प्रत्येक नाम में कितने अक्षर हैं। तो चलो आप भी राहुल की मदद करो और उसके साथ गिनती शुरू करो। तो सूरज में देखिए, सूरज, सूरज में कितने अक्षर हैं? तीन अक्षर हैं। एक, दो, तीन। तो सूरज में तीन अक्षर हुए। वैसे ही अगला नाम क्या लिखा हुआ है? कमलनाथ, है ना? तो कमलनाथ को चलो तो इसमें कितने अक्षर हैं, गिनती करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। क म ल ना थ, अलग अलग है ना, अलग अलग गिनती करते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो राहुल ने गिनती किया और उसके दूसरे दोस्त में, दोस्त के नाम में जो अक्षर मिले वो कितने थे? पांच अक्षर थे, है ना। अब अगली बारी आती है रवि की। वहाँ कितने अक्षर हैं जरा गिन करके बताओ तो। र वी, एक, दो। कितने अक्षर हुए रवि में? दो अक्षर। उसके नीचे क्या लिखा हुआ है? बुलबुल। बु ल बु ल, बुलबुल। तो बुलबुल में कितने अक्षर हैं? एक, दो, तीन, चार। तो बुलबुल में चार अक्षर हैं। इस प्रकार से राहुल ने अपनी मैडम की बात मानी और तालिका बना करके अपने दोस्तों के नाम में जितने भी अक्षर आए थे उनकी गिनती की। बच्चों, मज़ा आया ना? आंकड़ा हम कैसे तैयार करते हैं ये आप लोगों ने सीखा ना?
आप भी खेल खेल में अपने दोस्तों के साथ ये गतिविधि ज़रूर करना कि हम भी कितना गिलास पानी पीते हैं, कि मुझे कौन सा रंग पसंद है, कि मुझे कौन सा फल पसंद है है ना, मुझे सबसे अच्छा कहाँ घूमना पसंद है। तो ऐसा ही आप और उस जगह का नाम लिखना कि कौन सा अक्षर, कौन सा नाम कहाँ से शुरू होता है। तो इस प्रकार की गतिविधि आप भी करना और मम्मी पापा सभी को शामिल करना। तो बच्चों, ये कक्षा यहीं समाप्त हुई। अगली कक्षा में हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।